So hello everyone, welcome to my YouTube channel Learn With Phoenix. So guys, आज जो हम चीज़ पढ़ने वाले हैं वो है वेक्टर। बेसिकली वेक्टर एक STL का कंटेनर क्लास है। तो पहले तो हम डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम जानेंगे कि एक्चुअल में वेक्टर क्या है, हमें वेक्टर की ज़रूरत क्यों पड़ी और इससे पहले क्या मेथड्स थे। ठीक है, so a vector is a sequence container class that implements dynamic array, means size automatically changes when appending elements. इसका मतलब ये होता है कि वेक्टर एक डायनामिक एरे है। डायनामिक मतलब जो बदलते रहता है, और इसमें बदलाव किस चीज़ में है, उसके साइज़ में है, जो ऑटोमेटिकली बदलता है जैसे जैसे हम एलिमेंट्स उसके अंदर इंसर्ट करते हैं। A vector stores the element in contiguous memory location and allocates the memory as needed at runtime. So इसमें जो मेमोरी एलोकेशन होता है वो कंटीजियस ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी में होता है, जैसे हम एरे में देखते हैं, और रन टाइम पे ये चीज़ होती है। सो गाइज, अब ये तो डेफिनेशन का पार्ट हुआ। अब हम देखेंगे कि एक्चुअल में क्या चीज़ है ये। गाइज, मैंने आपको कहा कि आप पांच एलिमेंट्स लो, आपने एक एरे लिया, फिर वन टू थ्री फोर फाइव। ये बात तो बढ़िया है कि आपने एरे लिया, आपने ये सोच के लिया होगा कि ठीक है, कुछ भी सोच के लिया होगा, इसमें कुछ सोचने की बात नहीं थी। फिर ये पांच एलिमेंट्स लिए आपने एरे में, ठीक है, और मैंने आपको कहा कि यार इसमें एक और एक एलिमेंट इंसर्ट कर दो जिसकी वैल्यू सिक्स है, तो नया एरे तो one two three four five six होगा। लेकिन एक्चुअल में एरे जब आपको जब पांच साइज़ का अपने एरे डिक्लेयर किया, तब उसमें नई एलिमेंट जब ऐड करोगे तो उसकी साइज़ तो सिक्स होगी। तो आप एरे में रिसाइजिंग पॉसिबल नहीं होती। अगर आपने पांच एलिमेंट्स का एरे डिक्लेयर किया तो आप उसमें पांच ही एलिमेंट्स डाल सकते हो, आप उसमें छठी एलिमेंट नहीं डाल सकते। तो ये रहा एरे का एक फ्लॉ, फ्लॉ या फिर एक आ, मतलब डीमेरिट। लेकिन एरे का फ़ायदा क्या है कि आपने एरे क्या सोच के यूज़ किया होगा। अगर मैंने कहा कि यार मुझे इसमें आप सेकेंड इंडेक्स जो है उस पर क्या एलिमेंट है वो रिटर्न करो, तो आप मुझे डायरेक्टली बता सकते हो कि इसमें थ्री वैल्यू है एलिमेंट की। अगर मैंने कहा कि इस एरे की लास्ट एलिमेंट क्या है, मतलब एन माइनस वन इंडेक्स पे क्या है, तो आप मुझे फाइव ईजिली रिटर्न करके बता सकते हो। वैसे ही मैंने कहा कि फर्स्ट एलिमेंट कौन सी है, तो आप मुझे वन इंस्टेंटली रिटर्न कर सकते हो। सो एरे का डीमेरिट ये है कि आप इसको रिसाइज नहीं कर सकते, और इसका फ़ायदा ये है कि आप इसमें ट्रेवर्सल की ज़रूरत नहीं है, आप रैंडम मतलब जो एलिमेंट आपको बताया जाए वो आप इंस्टेंटली बता सकते हो। अब इसी केस में हम दूसरा एक एरे मतलब दूसरा एक डेटा स्ट्रक्चर यूज़।
अब इसी केस में हम दूसरी चीज़ क्या यूज़ कर सकते हैं, मान लो आपने लिंक लिस्ट यूज़ की। लिंक लिस्ट में कैसे होता है, आप एक नोड क्रिएट करते हो, नोड की एक वैल्यू होती है। मैंने कहा आपको पाँच, मतलब डेटा एलिमेंट्स है, one two three four five, ठीक है, एक इस लिंक लिस्ट में किसी इंसर्ट कर दो, आपने कर दिए। मैंने आपको कहा कि आप और एक एलिमेंट इंसर्ट कर दो, तो आपने वो भी किया, one two three four five, तो आपके पास पहले से ही था, जो नया एलिमेंट आया वो सिक्स ऐड हो गया। इसके लिए आपने क्या किया, बस एक नई नोड क्रिएट की, उसमें जो डेटा था उसकी जगह आपने डेटा की वैल्यू अपने सिक्स इंसर्ट की, आपकी नई link list one two three four five six है अभी। पर इसमें फ़ायदा तो है कि एक एलिमेंट इजीली इंसर्ट हो सकता है, लेकिन इसमें इशू ये है कि इसको अगर मैंने आपको कहा कि मुझे फोर किस इंडेक्स पे है वो बताओ, ठीक है, फोर जो एलिमेंट है वो किस इंडेक्स पे है, या फिर फोर्थ इंडेक्स पे कौन सी वैल्यू है इसमें। सो इस लिंक लिस्ट का फ़ायदा हमारे पास ये है कि आप इसमें नई एलिमेंट इजीली ऐड कर सकते हो, आपको मतलब नए से फिर से लिंक मतलब कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप सिक्स अगर मैंने कहा तो आप इजीली ऐड कर सकते हो। लेकिन मान लो ऐसे आपके पास दस मिलियन नंबर है या फिर एक मिलियन नंबर है और आपको किसी एक पर्टिकुलर एलिमेंट को ढूंढना है, तो आपको उस केस में ट्रेवर्सल करना पड़ेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। लिंक लिस्ट में आप डायरेक्टली किसी एलिमेंट को एक्सेस नहीं कर सकते, आपको ट्रेवर्स करना पड़ता है। तो लिंक लिस्ट का प्रॉब्लम ये है कि आपको उसमें ट्रेवर्सल महंगा पड़ता है, और एरे का प्रॉब्लम ये है कि आप इसमें रिसाइज इजीली नहीं कर सकते। तो इस दोनों के जो फ़ायदे हैं कि डायरेक्ट एक्सेस और इसमें रिसाइजेबिलिटी, तो ये दोनों चीज़ों का मिला के जो चीज़ एक आ, मतलब आप कह सकते हो जो नया कंटेनर क्लास बनता है या फिर इन दोनों से बनाया गया, वो आप कह सकते हो वेक्टर। वेक्टर की फ़ायदा क्या है कि आप इसमें आप रिसाइज इजीली कर सकते हो, मतलब ऑटोमेटिकली रिसाइज होता है और एक्सेस भी आप डायरेक्टली कर सकते हो विद, और कई सारे मल्टीपल फंक्शनैलिटीज़ उसमें एडेड है। बेसिकली रिसाइज कैसे होता है, मान लो अभी मेरे पास ये वेक्टर है, ठीक है, अब वेक्टर है, इसमें मैंने एक एलिमेंट ऐड की जैसे वन, तो अभी इस वेक्टर की साइज़ क्या रहेगी वन। अब साइज़ भी वन है, उसमें एक एलिमेंट भी है, मतलब वेक्टर फुल है। अब मान लो मैंने एक नई एलिमेंट ऐड की टू, तो ये वेक्टर क्या करता है, जो अपनी पिछली साइज़ थी फुल के वक्त वो उसको डबल कर लेता, मतलब अब वेक्टर की साइज़ हो गई टू। अब क्या होगा, मैंने और एक एलिमेंट इंसर्ट ऐड की, मान लो वो एलिमेंट थ्री थी, तो पहले जो साइज़ थ्री क्या वो फुल हो गई है? हाँ, तो दो पोजीशंस थे, दोनों के दोनों फुल हो गए और नई एलिमेंट भी आ गई है, तो पहले दो जो साइज़ थी इसकी डबल साइज़ होगी, मतलब अब साइज़ होगी फोर। अब वेक्टर में चार जगह है जिसमें से तीन ऑक्यूपाइड है, मतलब अगर मैंने अब फोर इंसर्ट किया तब भी साइज़ फोर ही रहेगी। आपको समझ में आ रहा है? तो ऐसी बात होती है कि जो अगर फुल हो जाए वेक्टर तो वो अपने आप को रिसाइज करके डबल बना लेता है, डबल कर लेता है, ठीक है।
तो बेसिकली क्या होता है कि जो मेमोरी आपका स्पेस है उसमें अगर पहले फुल हो गया है तो नई स्पेस में जाके पहले वाले एलिमेंट्स कॉपी हो जाते हैं और डबल साइज़ का एरे बन जाता है, डायनामिक एरे। सो ऐसे कुछ हिसाब से वेक्टर की रीसाइजिंग होती है। सो गाइज ये सारी चीज़ें हैं जो वेक्टर को वेक्टर का यूज़ आप सो गाइज यही फ़ायदा है वेक्टर का कि वो रिसाइज इजीली होता है और आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलता है। कई सारी चीज़ों में आपके प्रोग्राम में इस चीज़ की काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी वेक्टर की, और एक नॉमिनल कोड से ये आपके कोड को बहुत ज़्यादा शॉर्टन करेगा। So guys thanks for watching. अगर आपको इसका इम्प्लीमेंटेशन देखना है, यानी कि कोड में इसके कई सारी जो फंक्शनैलिटीज़ है, आप प्लीज़ आगे वाली जो वीडियो होगी उसको ज़रूर देखिए, उसमें मैंने वेक्टर के कई सारे फंक्शनैलिटीज़ इंक्लूड किए, आप उसको रेफ़र कर सकते हैं। Thanks for watching.